Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, Federal Bank की ओर से जून क्वार्टर के फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। आज के इस वीडियो में कवर करेंगे। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। और गाइस, कंपनी की ओर से अनऑडिटेड फाइनेंशियल रिजल्ट आउट हो चुका है क्वार्टर एंडेड का। और गाइस, कंसोलिडेटेड स्टैंडअलोन दोनों रिजल्ट्स है। पहले कंसोलिडेटेड कवर करेंगे। नंबर्स की बात करें, लैक्स में नंबर्स दिए गए हैं। इनकम है इस बार का अगर देखा जाए तो कंपनी इनकम जनरेट किया है टोटल इनकम 7663.6 करोड़ का, मार्च 24 में 7149 करोड़ का और जून 23 में 6091 करोड़ का इनकम है। Quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है, जिसके बाद ऑपरेटिंग प्रॉफिट है 6086.4 करोड़ का, मार्च 24 में 5929.6 करोड़ का और जून 23 में 4723.9 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। Quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया, लेकिन इस बार प्रोविजन 172 करोड़ का चार्ज किया और मार्च 24 में 76.5 करोड़ का ऐड हुआ था और जून 23 में 164.6 करोड़ का चार्ज हुआ था। प्रोविजन क्वार्टर ऑन क्वार्टर बहुत ज़्यादा चार्ज हो चुका है, प्रॉफिट में माइनर एवरेज इंक्रीज किया, लेकिन ईयर ऑन ईयर में प्रोविजन भी गाइस इंक्रीज किया है, जिसके बाद टैक्सेस कंपनी को पे एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आइटम्स में टैक्सेस सॉरी गाइस यहाँ पे टैक्सेस जो है 364.3 करोड़ का पे करना पड़ा, जिसके बाद प्रॉफिट है 1040 करोड़ का, मार्च 24 में nine hundred twenty, nine hundred seventy two crore का नेट प्रॉफिट है और जून 23 में 891.7 करोड़ का प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज करता हुआ देखने को मिला है। EPS 4.16 रुपीज़ का quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है। सेगमेंट वाइज ट्रेजरी, कॉर्पोरेट या होलसेल बैंकिंग, रिटेल बैंकिंग, जिसमें digital banking, other retail banking, other banking operation, unallocated, इन सभी को ऐड करके रेवेन्यू हुआ है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर हो या फिर ईयर ऑन ईयर इंक्रीज करता हुआ देखने को मिल रही है। स्टैंडअलोन में इनकम है 7246 करोड़ का, मार्च 24 में 6732 करोड़ का और जून 23 में 5756.9 करोड़ का इनकम है। Quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस 5745 करोड़ का, मार्च 24 में 5621 करोड़ का और जून 23 में 4454.5 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। Quarter on quarter year on year के एक्सपेंसेस भी इंक्रीज किया है इनकम के अकॉर्डिंग, लेकिन ऑपरेटिंग प्रॉफिट 1500.9 करोड़ का और मार्च 24 में 1110.3 करोड़ का और जून 23 में अगर देखा जाए तो 1302 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year में इंक्रीज करता हुआ देखने को मिला है, लेकिन प्रोविजन इस बार बहुत ज़्यादा पे करना पड़ा 144.2 करोड़ का, जबकि पिछले क्वार्टर में ऐड हुआ था 94.6 करोड़ का और जून 23 में 155.5 करोड़ का प्रोविज़न पे करना पड़ा था, जो कि प्रोविज़न इस बार बहुत ज़्यादा पे करना पड़ा, जिसके कारण कंपनी को प्रॉफिट में थोड़ा बहुत इंपैक्ट पड़ने की कोशिश किया है, लेकिन ऑपरेटिंग नेट प्रॉफिट है 1009.5 करोड़ का, मार्च 24 में 906 करोड़ का और जून 23 में 853.7 करोड़ का प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है। EPS 4.09 रुपीज़ का quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है।
ग्रॉस एनपीए परसेंटेज है 2.11% का, नेट एनपीए है 0.6% का। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में एज इट इज सेम है, ईयर ऑन ईयर में रिड्यूस किया है। ऑपरेटिंग मार्जिन 20.71% का, प्रॉफिट मार्जिन 13.93% का। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज है लेकिन ईयर ऑन ईयर में डिक्रीज किया है। कंपनी का ओवरऑल रिजल्ट अगर देखा जाए तो बहुत ही स्ट्रॉन्ग रिजल्ट पेश किया गया है, क्योंकि इनकम ही नहीं बल्कि प्रॉफिट भी कंपनी का बहुत ही स्ट्रॉन्ग जंप देखने को मिला है। शेयर की बात, इसका जो रिजल्ट आएगा 1242 में इसका रिजल्ट आया है और शेयर की बात करें 195.67 रुपीज़ पर आज शेयर ट्रेड कर रहा है। 1.1% का आज क्रैश किया है। 5 डे में 0.4% का लॉस है, 1 मंथ में 11.4% का प्रॉफिट और 6 मंथ्स में 38% का प्रॉफिट है। इस कंपनी जो है बहुत ही स्ट्रॉन्ग जंप देखने को मिल चुका है। 19 जुलाई का एक सपोर्ट लिया था 191 रुपीज़ का और उसके बाद कॉन्स्टेंटली इंक्रीज होता हुआ देखने को मिल रहा है। तो गाइस अभी इसमें एंट्री करना थोड़ा रिस्क होगा क्योंकि ओवर बॉट जोन में चला और अगर आप ऑलरेडी शेयर ले रखे तो आप इसको होल्ड कंटिन्यू कर सकते हैं। तो अब हम लोग वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.